सरकारी कर्मचारी ने जीन्स पैंट और टी-शर्ट पहनी तो खैर नहीं जिलाधिकारी। भदोही डीएम ने परिधान को लेकर खोला मोर्चा। सरकारी दफ्तरों, स्कूलों में जीन्स व टी-शर्ट में अब आपको कोई कर्मचारी भदोही जिले में नजर नहीं आएगा। कपड़ों की जांच के लिए अब गुरुवार से नोडल टीम कर्मचारियों को देखकर डीएम को अपनी रिपोर्ट देगी और इस बाबत कड़ी कार्रवाई होगी। इसके साथ ही कर्मचारियों पर जुर्माना भी लगाया जाएगा। भदाेही जिले में सरकारी दफ्तरों, स्कूलों में अब जीन्स व टी-शर्ट नहीं चलेगी। ड्यूटी करनी है तो सामान्य परिधान में आना है, अन्यथा माना जाएगा कि कर्मचारी ड्यूटी के प्रति संवेदनशील नहीं है। जितने दिन वह अपने परिधान का नियम तोड़ेंगे उन पर जुर्माना लगेगा और उनके खिलाफ कार्रवाई को पत्र निदेशालय भेजा जाएगा। यह आदेश गुरुवार से लागू हो जाएगा। भदोही जिले की डीएम आर्यका अखौरी का मानना है कि कर्मचारी व शिक्षक जीन्स टी-शर्ट में अपने कार्यालय आते हैं तो इसका बच्चों पर असर पड़ता है। परिधान की वजह से समाज में भी गलत संदेश जाता है, पर अब ऐसा नहीं चलेगा। सभी को सामान्य परिधान में आना होगा। इसके अलावा कार्यालय देरी से आने और जल्दी चले जाने वालों पर भी प्रशासन की नजर रहेगी। इसके लिए जल्द ही नोडल बनाए जाएंगे, जो सुबह शाम उपस्थिति देखेंगे और परिधान पर नजर रखेंगे। बता दें कि अधिकारियों को जीन्स में देखकर भड़क गई थी डीएम। जैसा कि मंगलवार को सावन में कांवड़ियों की सुविधा को लेकर कलेक्ट्रेट में आयोजित बैठक में दो अधिकारी टाइट जीन्स में पहुंच गए थे। यह देख डीएम उन पर भड़क गई थी। निर्देश दिया कि अधिकारियों का यह हाल है तो कर्मचारी क्यों नहीं मनमानी करेंगे। गुरुवार से किसी कार्यालय में जीन्स या टी-शर्ट में कोई कर्मचारी आया तो वह कार्यवाही के दायरे में आएगा। डीएम ने बाकायदा इसके लिए नोडल अधिकारी भी बनाने को कहा है। यह नोडल अधिकारी कार्यालय व स्कूलों की जांच में सबसे पहले परिधान, उसके बाद उपस्थिति जांचेंगे। ज्ञात हो कि यह नियम पुराना है, पर सख्ती अब। वैसे यह नियम पुराना है पर अब सख्ती होती दिख रही है। शिक्षकों को बार बार हिदायत दी जाती है कि वे सामान्य परिधान में विद्यालय आएं, क्योंकि समाज में उनका ओहदा काफी ऊंचा होता है। बच्चे उनका अनुसरण करते हैं। पर नई पीढ़ी ने अपनी स्तर से व्यवस्था चलाने का प्रयास किया है और जीन्स टी-शर्ट में आने लगे थे। इस पर काफी हद तक रोक लग गई है, पर अब भी गाहे बगाहे शिक्षक आधुनिक परिधानों में आते जाते हैं। अब देखना है कि डीएम का फरमान कितने दिनों में लागू होगा और कितने दिन चलता है। हालांकि यह आदेश जारी होने के बाद से ही जिले में सरकारी कर्मचारी सकते में।
पुलिस मुठभेड़ में घायल लुटेरे को लगी थी पुलिस की गोली, इसी वजह से नहीं भेजा जा सका उसे जेल। बताते चलें कि आभूषण लूटकांड के लुटेरे से पुलिस मुठभेड़ में टांग में लगी थी गोली। एक्सरे होने के बाद रिमांड हेतु उसे गुरुवार को मेडिकल परीक्षण हेतु मुख्य चिकित्सा अधिकारी के आदेश पर जनपद चिकित्सालय चेतसिंह लाया गया, जहां से उसे सक्षम न्यायालय में पेश किया जाएगा। बताते चलें कि कोतवाली क्षेत्र के धौराहरा पुलिस चौकी के समीप बीते मंगलवार की भोर में बाइक सवार बदमाशों से पुलिस की मुठभेड़ हो गई थी। पुलिस की ओर से की गई जवाबी फायरिंग में एक बदमाश को पैर में गोली लगने से वे भाग नहीं सका और गिरफ्तार कर लिया गया था। गिरफ्तार अभियुक्त का नाम इकराम बताया गया है, जिस पर अलग अलग जनपदों में कुल 24 मुकदमे दर्ज हैं।
चैनल पर दिखाए जाने वाले सभी न्यूज़ से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।